नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। रिया सिन्हा आपके साथ है। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। बताएं आपको कि सफलता प्राप्त करने वालों में अठहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत बच्चे शामिल हैं। वहीं पिछले साल की बात करते हैं तो पिछले वर्ष अस्सी दशमलव चार चार प्रतिशत बच्चे उत्तीर्ण रहे थे। तो इस साल रिजल्ट में गिरावट आई है। हालांकि कोविड नाइन्टीन के दौरान परीक्षा ली गई थी, तो यह बातें अंडरस्टूड है। आगे हम आपको बताएंगे कि बाकी स्ट्रीम्स में कितने प्रतिशत बच्चे बच्चों ने सफलता पाई है। इससे पहले बताएं आपको कि तीन बजकर तेईस मिनट, आज तीन बजकर तेईस मिनट पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी द्वारा रिजल्ट जारी किया गया। सफलता का प्रतिशत अठहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत रहा। आर्ट्स की बात करते हैं तो आर्ट्स में सतहत्तर दशमलव नौ सात प्रतिशत बच्चों ने सफलता पाई है। कॉमर्स में इक्यानवे यानी कि ninety one point four eight percent बच्चों ने सफलता पाई है। साइंस में seventy six point two eight percent परीक्षार्थियों ने सफलता पाई है। कुल तेरह लाख दो सौ सड़सठ परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इस बार परीक्षा का परिणाम बयालीस दिनों के अंदर ही जारी कर दिया गया। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बिहार बोर्ड के ऑफिस में आकर, उन्होंने दफ्तर में आकर रिजल्ट जारी किया। इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के लिए साढ़े तेरह लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन करवाया था और कोरोना के प्रभाव के बीच प्रदेश में चौदह सौ तिहत्तर केंद्रों पर यह परीक्षा ली गई थी। वहीं अगर हम बीएसईबी की ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो ऑफिशियल वेबसाइट फिलहाल उनका सर्वर डाउन है। परीक्षार्थियों को इससे काफ़ी परेशानी भी हो रही है। कई लोग हमसे कांटेक्ट करने की कोशिश भी कर रहे हैं कि किस तरीके से हम परीक्षा जो है, रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। तो Bihar board online dot G O V dot in पर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पे सर्वर डाउन चल रहा है। तस्वीरें आप दिखा देख सकते हो कि फिलहाल बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है वो वहाँ का सर्वर डाउन है, तो इससे काफ़ी परेशानी हो रही है लोगों को। हालांकि एक दो और जो अलग से वेबसाइट है हम आपको स्क्रीन पर दिखा देंगे, आप वहां जाकर चेक कर सकते हो। तो पिछले साल रिजल्ट केवल उनचालीस दिन में जारी किया गया था और इस साल तीन दिन और बढ़े, यानी कि बयालीस दिन में रिजल्ट जारी कर दिया गया। हालांकि यह उम्मीदें पहले से ही जताई जा रही थी कि 26 मार्च यानी कि आज रिजल्ट जारी हो सकते हैं। और 1 से 13 फरवरी तक परीक्षा चली थी। छह सौ बहत्तर परीक्षार्थियों को निष्कासित भी किया गया था। वहीं पचहत्तर मुन्ना भाई भी पकड़े गए थे और मुन्ना भाई में भागलपुर सबसे अव्वल रहा था और जहां से कुल तैंतीस लोगों को पकड़ा गया था। तो फिलहाल सबसे बड़ी खबर यही कि इंटर परीक्षा के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। जो भी टॉपर्स हैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगले वीडियो में, अपडेटेड वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि किन्होंने टॉप किया है और क्या-क्या बातें हैं और भी डिटेल्स अपडेटेड वीडियो के लिए आप लगातार न्यूज़ पीआर के साथ बने रहें। बहुत बहुत शुक्रिया।